हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। जो लोग भी लोन लेना चाहते हैं या फ्यूचर के अंदर लोन लेना चाहते हैं या जिनके ऊपर अभी एग्जिस्टिंग लोन चल रहा है, तो उनके लिए ये वीडियो जो है काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Capital Loan के बारे में। तो दोस्तों जैसे हम कोई भी खाना खा रहे होते हैं घर पे, उसके अंदर नमक या शक्कर की कमी पड़ जाती है, तो उसके अंदर क्या है कि नमक या शक्कर कमी पड़ जाती है, तो नमक या शक्कर डाल के वापस खाना खाना शुरू कर देते हैं। तो जैसे कभी कभार क्या है कि जीवन में कोई भी कीमती चीज़ों की कमी हो जाती है, तो अब हम उसको बोरो करके उसको लेके वापस अपना काम जो है कंटिन्यू रखते हैं। वैसे के वैसे बिजनेस के अंदर भी कभी कभार कमी आ जाती है, तो सडन Capital लॉस है या फाइनेंस की कमी के कारण क्या है कि बिजनेस के अंदर रुकावट आ सकती है। तो इसके अंदर क्या है कि आप कुछ लोन अमाउंट बोरो करके अपना जो वापस बिजनेस है कंटिन्यू रख सकते हैं। तो ये जो अमाउंट हम बोरो करते हैं उसे ही Working Capital Loan बोलते हैं। आपने इसके बारे में बहुत कुछ सुन रखा होगा, पर ये इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। तो आसान भाषा में बताया जाए तो Working Capital Loan एक ऐसा लोन है जो कंपनीज क्या है कि अपने रेगुलर ऑपरेशन चालू रखने के लिए लेती है। ये लॉन्ग टर्म एसेट या इन्वेस्टमेंट में यूज नहीं होता है, बल्कि छोटे-छोटे जो बिजनेस के अंदर ऑपरेशन है वो चलाने के लिए होता है। जैसे स्टाफ को सैलरी देना है या रेंट भरना है, ऑफिस की मशीन है या छोटी-मोटी उधारी चुकानी हो। तो मतलब Working Capital Loan ऐसा लोन है जो हमारे डेली ऑपरेशंस को चालू रखता है, नमक और शक्कर की तरह। जैसे कोई कंपनीज या कोई बिजनेस वाले हैं जो सीजन के हिसाब से काम करते हैं, जैसे दिवाली आ गई तो स्टॉक एकदम बढ़ाना है, तो अर्जेंसी में कोई भी Capital या पैसों की जरूरत पड़ गई तो हम क्या है कि Working Capital Loan पर निर्भर रह सकते हैं। Working Capital जो है जनरली जो बिजनेस ओनर होता है उसके पर्सनल क्रेडिट से टाइड होता है, ना कि Business Capital से। तो आपका पर्सनल स्कोर इतना अच्छा नहीं है या आप रीपेमेंट देना मिस कर जाते हो तो आपके क्रेडिट स्कोर पर फर्क पड़ सकता है। तो इसको थोड़ा और जान लेते हैं कि Working Capital Loan की जरूरत किसको पड़ती है। जो सीजन पर काम करते हैं, जिनका रेवेन्यू जो है स्टेबल नहीं रहता है, तो उस हिसाब से उनको फाइनेंस की जरूरत पड़ती रहती है। और जैसे मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज जो है रिटेलर की नीड्स पे काम करती है, तो रिटेलर्स को अच्छा खासा माल वगैरह पहुंचाने के लिए कि मैन्युफैक्चर को और ज्यादा अपना स्टॉक बढ़ाना पड़ता है, ताकि क्या है स्टॉक रेडी रहे और जब भी जरूरत पड़े तो हम उसकी सप्लाई कर सकें। तो ऐसे सीजनल बिजनेस चलाने के लिए क्या है कि हमें मशीन्स जो है रेगुलर उनकी मेंटेनेंस चाहिए, स्टाफ वगैरह रेगुलर चाहिए, तो इसके लिए क्या है कि फाइनेंसिंग की जरूरत रहती है। और फिर जब फाइनेंस की हमें जरूरत ना हो तब लोन जो है वापस रीपे किया जाता है। अब ये Capital Loan के काफी सारे एडवांटेजेस भी हैं और डिसएडवांटेजेस भी हैं। इसका एडवांटेज ये है कि इसका इमीडिएट बेनिफिट मिलता है और हमें पैसे मिल जाते हैं तुरंत ही। ये लोन्स इजीली मिल जाते हैं अगर आपके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट हो। इनका एक्सपेंडिचर Working Capital में दिखाना पड़ता है। बाकी बेनिफिट्स में ये डेप्ट फाइनेंसिंग का एक फॉर्म है, कोई इक्विटी ट्रांजैक्शन की जरूरत नहीं होती। मेन बिजनेस ओनर इसके बाद भी कंपनी का फुल कंट्रोल ले सकता है। काफी सारे Working Capital Loan usually unsecured रहते हैं, क्योंकि इनमें कंपनी को कोई कोलैटरल नहीं देना पड़ता to secure the loan. But company और बिजनेस ओनर जिनका क्रेडिट स्कोर हाई होता है वो ही लोग अप्लाई कर सकते हैं, और जिनका बिजनेस में ज्यादा क्रेडिट नहीं होता उनको सिक्योर्ड लोन लेना पड़ता है।
Working capital loan collateral में कोई भी एसेट गिरवी रख के लोन ले सकते हैं। हालांकि इसके पोटेंशियल ड्रॉबैक्स हैं, पर ये एक अच्छा ऑप्शन है क्योंकि इसके अंदर इंटरेस्ट रेट भी काफी ज्यादा हाई रहते हैं, क्योंकि इसमें जुड़े हुए लेंडिंग रिस्क की वजह से। और ये Working Capital Loan, जैसा कि हमने बताया था कि ये पर्सनल क्रेडिट से जुड़ा हुआ होता है। और दोस्तों आपको Working Capital Loan के बारे में और ज्यादा जानकारी चाहिए या आप सोच रहे हैं इसमें अप्लाई करने के लिए आपके मन में कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो, तो आप Piramal Finance की वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर प्रोवाइड करवा दी है। तो आप वेबसाइट विजिट करके देखिए कि उनके पास क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं। आप चाहें तो उनके कस्टमर केयर पर भी बात कर सकते हैं। और Piramal Finance जो कि फाइनेंस सेक्टर के अंदर बहुत ही जानी मानी कंपनी है और बहुत ही ट्रस्टेबल कंपनी है। स्पेशली लोन वगैरह लेना हो तो उसके लिए काफी हेल्पफुल और सिक्योर्ड भी है Piramal Finance. तो देर किस बात की है, अभी ही Piramal Finance की वेबसाइट को विजिट कीजिए और अपने डाउट जो है क्लियर कीजिए।